नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
दिल्ली विधानसभा चुनाव में बीजेपी आज जारी करेगी घोषणा पत्र, ये तीन प्रमुख मुद्दे हो सकते हैं शामिल। जी हां, राजधानी दिल्ली में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव की वोटिंग के लिए 10 दिन से कम का समय बचा हुआ है। सभी राजनीतिक पार्टियां प्रचार में जुटी हुई हैं। सूबे में प्रमुख मुकाबला आम आदमी पार्टी, बीजेपी और कांग्रेस के बीच है। बीजेपी जहां इस चुनाव में pm modi के चेहरे के दम पर वोट मांग रही है, तो वहीं आम आदमी पार्टी सीएम arvind kejriwal के काम को लेकर चुनाव मैदान में उतरी है। इसी बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी आज अपना घोषणा पत्र जारी कर रही है। बीजेपी के घोषणा पत्र में तीन प्रमुख मुद्दों पर ध्यान केंद्रित किए जाने की संभावना जताई जा रही है। इनमें झुग्गी वालों के लिए घर, यमुना रिवर फ्रंट और प्रदूषण मुक्त दिल्ली शामिल हो सकते हैं। इससे पहले भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में आम जनता के सुझाव लेने के लिए मेरी दिल्ली मेरा सुझाव कार्यक्रम शुरू किया था।
pm modi ने कहा, मॉरिशस के पूर्व प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण भारत की तरफ से स्नेह की निशानी। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi ने बृहस्पतिवार को कहा कि मॉरिशस के पूर्व प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जगन्नाथ को पद्म विभूषण 130 करोड़ भारतीयों की तरफ से स्नेह की निशानी है, जो दोनों देशों के बीच मित्रता को प्रगाढ़ करने में उनके लगातार प्रयासों के कारण उन्हें दिया गया है। modi ने यह बात मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद जगन्नाथ के ट्वीट पर कही। प्रविंद जगन्नाथ ने अनिरुद्ध जगन्नाथ को यह सम्मान दिए जाने के लिए भारत का आभार व्यक्त किया था। आपको बता दें कि पद्म विभूषण देश का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। चुनाव आयोग से बीजेपी ने की अपील, कहा शाहीन बाग सहित दिल्ली के सारे प्रदर्शन का खर्च आम आदमी पार्टी में जोड़ा जाए। जी हां, नागरिकता कानून को लेकर दिल्ली के शाहीन बाग में विरोध प्रदर्शन जारी है। दूसरी तरफ राज्य में विधानसभा के चुनाव को महज कुछ ही दिन बचे हुए हैं। बावजूद इसके विपक्ष और आम आदमी पार्टी प्रचार के दौरान शाहीन बाग का मुद्दा उठाकर एक दूसरे पर हमलावर है। इसी बीच बीजेपी ने आम आदमी पार्टी के खिलाफ शिकायत की है। बीजेपी ने चुनाव आयोग को लिखित शिकायत देकर अपील करते हुए कहा कि आम आदमी पार्टी के नेता राजधानी दिल्ली के विभिन्न जगहों पर नागरिकता कानून के विरोध की आड़ में चुनाव प्रचार कर रहे हैं। बीजेपी ने अपनी शिकायत में आगे कहा कि हम चुनाव आयोग से ये मांग करते हैं कि शाहीन बाग सहित दिल्ली में नागरिकता कानून के खिलाफ चल रहे अन्य विरोध प्रदर्शनों का खर्च संबंधित आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों के खातों में जोड़ा जाना चाहिए, क्योंकि वे विरोध की आड़ में अपना चुनाव प्रचार कर रहे हैं।
जेपी नड्डा ने arvind kejriwal पर साधा निशाना, पूछा कहाँ है 1000 मोहल्ला क्लिनिक। जी हां, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने गुरुवार को सोशल मीडिया के माध्यम से दिल्ली के मुख्यमंत्री व आम आदमी पार्टी के संयोजक arvind kejriwal पर निशाना साधा। भाजपा अध्यक्ष ने ट्विटर पर मुख्यमंत्री arvind kejriwal के बयानों का एक वीडियो जारी करते हुए कहा कि केजरीवाल जी, आपने हर साल 1000 मोहल्ला क्लिनिक खोलने का वादा किया। 1000 क्लिनिक खोलना तो दूर, जो कुछ खुले भी हैं उनमें न तो दवाएं हैं और न ही सुविधाएं। मुख्यमंत्री केजरीवाल पर नड्डा ने ओछी राजनीति करने का आरोप लगाया और कहा कि आम आदमी पार्टी की ओछी राजनीति ने दिल्ली के गरीबों को सालाना 5 लाख रुपए तक मुफ्त इलाज देने वाली मोदी जी की आयुष्मान भारत योजना से भी वंचित रखा। नड्डा द्वारा जारी किए गए वीडियो में केजरीवाल यह कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि हर साल इस प्रकार के 1000 मोहल्ला क्लिनिक बनाए जाएंगे। इसमें 2015 से 2019 के उनके इस बाबत दिए गए सभी बयानों को दिखाया गया है। स्मृति ईरानी ने कहा, देश तोड़ने का काम कर रहे हैं लोकसभा चुनाव न जीत पाने वाले लोग। जी हां, केंद्रीय मंत्री एवं स्थानीय लोकसभा सांसद स्मृति ईरानी ने कहा कि 2019 में लोकसभा चुनाव न जीत पाने वाले लोग शाहीन बाग जैसे मामलों को समर्थन देकर देश तोड़ने का काम कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी का नाम लेते हुए स्मृति ईरानी ने कहा कि इसके नेता मनीष सिसोदिया तथा कुछ ऐसे ही दल शाहीन बाग के धरना प्रदर्शन को समर्थन दे रहे हैं, जहां देश विरोधी नारे लग रहे हैं, संविधान की आलोचना हो रही है, महात्मा गांधी को कोसा जा रहा है और जिन्ना वाली आज़ादी की बात हो रही है। उन्होंने कहा कि मैं ऐसे राजनेताओं से पूछना चाहती हूं कि क्या उनका राजनीतिक स्तर इतना गिर गया है कि वे देश तोड़ने की बात करने वाले लोगों के साथ खड़े हो गए हैं। ऐसे राजनीतिक दलों और नेताओं को देश की जनता देख रही है। गंगा यात्रा के सवाल पर स्मृति ईरानी ने कहा कि यह उनका सौभाग्य है कि उन्हें गंगा यात्रा में शामिल होने का अवसर मिला।